विलियम शेक्सपियर से सोनेट। पहला नंबर तो ये देखिए, विलियम शेक्सपियर ने ओवरऑल 154 सोनेट लिखा है और इसको कलेक्ट और पब्लिश किया गया पोस्टमसली इन 1609, यानी कि 1609 में इसको पब्लिश किया गया। और फेयर यूथ इनके ओवरऑल 154 सोनेट को थ्री सेक्शन में डिवाइड किया गया है। एक तो है आपका fair youth sonnets, sonnet number one से लेकर 126 तक। इसमें क्या है, the first group of sonnets are addressed to a young man. ये जो पहला है फेयर यूथ सोनेट, ये एक यंग मैन को एड्रेस है, with whom the poet has a deep friendship, जिसके साथ पोएट का एक बहुत गहरा दोस्ती है, दोस्ती मतलब रहा है। सेकंड जो सेक्शन है वो है the dark lady sonnets, that is the sonnet number 127 to sonnet number 152। देखिए डार्क लेडी सोनेट 127 से 152 तक है और इसमें क्या है, ये सेकंड सीक्वेंस है इनके सोनेट का, जहाँ पर poet becomes infatuated with a mysterious women, जहाँ पर पोएट एक मिस्टीरियस वुमेन के इनफैचुएशन में आ जाते हैं। Her relationship with the young man is unclear, और उसका रिलेशनशिप इस यंग मैन से है या नहीं, ये चीज़ क्लियर नहीं है। और तीसरा जो सेक्शन है वो है Greek sonnets, that is only two, sonnet number 153 and sonnet number 154। तो ग्रीक सोनेट एक सौ तिरपन और एक सौ चौवन। The final two sonnets are very different, ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट हैं 153, 154, and draw upon the Roman myth of Cupid. और ये, अ, रोमन में गॉड हैं, god of love, Cupid means Kamadeva, उनको समर्पित है। To whom the poet has already compared his muses, और जिससे पोएट ने ऑलरेडी अपने म्यूजेज की कंपैरिजन किया है, इनसे किया है। फिर नेक्स्ट यहाँ पर देखिए text of sonnet number three with explanation. तो देखिए यहाँ पर टेक्स्ट है लेकिन दो दो लाइन, अ, लिया जाएगा और साथ में Explanation, वेरी शॉर्ट Explanation है। अ, इसके बाद तो डिटेल्ड Explanation इसके आगे है ही। देखिए यहाँ पर फर्स्ट टू लाइन है जिसकी राइमिंग स्कीम है A B. Look in thy glass and tell the face thou viewest, now is the time that face should form another. It means ये है लुक इन योर मिरर, अपने आप को शीशे में देखो, एंड टेल योर सेल्फ, और खुद से बताओ, खुद को बताओ, that it's time, कि ये समय है, अब ये समय है। You should have a child, कि अब तुम्हारे पास एक बच्चा होना चाहिए, अर्थात अपने आप को चेहरे में देखो, लुक इन the glass, अपने आप को चेहरे में देखो, and tell the face thou viewest, और जो देखता है उस फेस से कहो, उस फेस को बताओ, now is the time, कि अब वो समय आ गया है, that face should form another, कि अब तुमको शादी कर लेनी चाहिए और बच्चा पैदा करना चाहिए। फिर यहाँ पर ये देखिए, ये जो कहानी allusion to the story of Narcissus, ये नार्सिसस की स्टोरी को इल्यूजन करता है। Is appear in sonnet number three, और ये जो इस सोनेट नंबर थ्री में अपीयर होता है। कैसे पता चलता है कि ये स्टोरी ऑफ नार्सिसस को मतलब बताता है, तो इस लाइन से, in the fair lord's tendency to look in thy glass, देखिए to look in thy glass से पता चलता है। इसकी कहानी कुछ ऐसी है, मैं बता दे रहा हूँ। नार्सिसस एक करेक्टर था ग्रीक माइथोलॉजी में, तो नार्सिसस बहुत ज़्यादा सुंदर था। तो नार्सिसस एक बार एक जंगल से होकर जा रहा था, तो वहाँ पर एक लड़की ने इसे प्रपोज किया, बट इन्होंने उसे क्या किया, मतलब अप्रूव नहीं किया, रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया। तो गॉड, आकाश से एक गॉड थे, उन्होंने इसको देखा और तुरंत इन्होंने क्या कहा, मतलब इसके इस प्राउड को, इस प्राइड अभिमान को तोड़ने के लिए उसने उसके सामने जो है एक सुंदर सा तालाब बना दिया, और जिसमें नार्सिसस उस तालाब को देख देख उस तालाब में पानी को देखने लगा और जिसमें उसकी इमेज दिखी, और जब इमेज दिखी तो बहुत अच्छी दिखी, और नार्सिसस अपनी इतनी अच्छी खूबसूरती को देखता रहा, देखता रहा, देखता रहा, और कब पानी में डूब गए इसे पता ही नहीं चला। और तभी से मतलब ये नार्सिसस का जो फूल होता है इसी नार्सिसस के करेक्टर पर ही रखा गया है। अ, समझ में आया कुछ ये कहानी? देखिए, though he admires the fair lord's beauty, यद्यपि यहाँ पर वो फेयर लॉर्ड की ब्यूटी की प्रशंसा करता है। The speaker views the young man as a selfish too, लेकिन इसके साथ में वो ये भी बताता है कि ये जो यंग मैन है जिसकी मैं प्रशंसा कर रहा हूँ, ये सेल्फिश भी है, स्वार्थी है, अपना काम चलाने वाला है। ठीक, नार्सिसस। अब यहाँ नार्सिसस की थोड़ी सी एक बार मैंने वैसे रफली कहानी बताया था, यहाँ देख लीजिए। He was the son of the river god Cephissus. देखिए ये नार्सिसस जो है ये, अ, रिवर गॉड सेफिसस का बेटा था, एंड निम्फ, अ, लिरियोप, और एक निम्फ लिरियोप था। Unable to leave the beauty of his reflection, ये देखिए अपने रिफ्लेक्शन की ब्यूटी को निहारता रहा, निहारता रहा, मतलब अपनी ब्यूटी के रिफ्लेक्शन से हटा ही नहीं, उसको देखता रहा, देखता रहा, देखता रहा। और इस तरह से अभी जो कहानी बताई थी तालाब में, इस तरह से Narcissus lost his will to live, इस तरह से नार्सिसस ने अपनी, मतलब ये कब इसका डेथ हो गया इसे पता ही नहीं चला, उसे में डूब कर मर गया। He stared at his reflection until he died, वो अपने रिफ्लेक्शन को तब तक निहारता रहा कि ये मौत के घाट उतर गया, अर्थात डूब कर मर गया। Narcissus is the origin of the term. Narcissus एक ये जो टर्म की ओरिजिन है, a fixation with one self, इसका मतलब होता है खुद के साथ फिक्स हो जाना, मतलब खुद में इन्वॉल्व रहना, अ, खुद में इन्वॉल्व का मतलब खुद से मतलब रखना, दुनियादारी से कुछ नहीं, किसी से कोई वंस फिजिकल अपीयरेंस और पब्लिक परसेप्टेशन, मतलब किसी के फि-, अपने फिजिकल अपीयरेंस को ही निहारते रहना। और देखिए नार्सिज्म, अब यहाँ पर एक टर्म है नार्सिज्म, क्या है? Narcissism is the pursuit of grati-, uh, gratification from vanity और egotistic admiration of one's own attributes. वही नार्सिज्म का मतलब होता है कि नार्सिज्म एक ऐसा पर, परस्यूट है जिसमें लोग एक ईगो में आ जाते हैं, मतलब सेल्फ एडमायरेशन के ईगो में रहते हैं, अपने ब्यूटी में खोए रहते हैं, एक तरह से घमंडी हो जाते हैं। नार्सिसिस्ट किसे कहते हैं? तो narcissist means a person who has an excessive interest in और एडमायरेशन ऑफ देमसेल्व्स। एक ऐसा पर्सन जिनको खुद के एडमायरेशन में, खुद में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट, एक एक्सट्रीमली इंटरेस्ट है, उसे कहते हैं नार्सिसिस्ट कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए, अ, नेक्स्ट लाइन ये थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना होगा, चूँकि ये मैं भूल गया था एक्चुअली, बाद में याद आया तो मैं यहाँ पर मैंने छोटा-छोटा लिखा है। देखिए यहाँ पर है, अ, नेक्स्ट लाइन जिसकी पोएम की ये टेक्स्ट लाइन है जिसका राइमिंग स्कीम है A B. Whose fresh repair if now thou not renewest thou dost beguile the world unbless some mother. इसका मतलब ये हुआ these youthful looks if you do not procreate will be lost and world will be denied as would the potential mother of your child. देखिए इसका मतलब ये है whose fresh repair if now thou not renewest, अगर तुम अपने आप को रिन्यू नहीं करोगे, है ना, अगर तुम अपने आप को रिन्यू नहीं करोगे तो तुम्हारा कोई रिपेयर मतलब तुम्हारा कोई, अ, बेबी नहीं होगा। Thou dost beguile the world, और ये जो बेबी होगा, ये जो तुम्हारा बच्चा होगा शादी के बाद, यही तो संसार में तुम्हारी एक तरह से परछाई बनेगी। और दाउ डोस्ट बिगाइल अन, अनब्लेस सम मदर, अगर तुम ऐसा नहीं करते हो, अगर तुम शादी नहीं करते हो तो आप जो है किसी, अ, माँ को जो है उनके, अ, बच्चों, बच्चे के होने के अधिकार से वंचित कर दोगे। अर्थात अगर तुम किसी स्त्री से शादी मतलब शादी नहीं करते हो तो उस स्त्री को तुम उसके अधिकार से मतलब माँ बनने के अधिकार से वंचित कर दोगे। फिर यहाँ नेक्स्ट लाइन है टेक्स्ट है जिसकी राइमिंग स्कीम है C D. For where is she so fair whose unhaired womb disdains the tillage of thy husbandry. देखिए इसका मतलब हुआ for there is no man who would not want to have your child. For where is she, वो ऐसी कौन सी औरत है, वो, वो कौन सी औरत होगी, वो कहाँ होगी, वो कौन औरत होगी, सो फेयर जो इतनी ज़्यादा सुंदर होगी, हुज अनएयर्ड वॉम्ब, हुज अनएयर्ड वॉम्ब जो कि तुम्हारी मतलब वाइफ नहीं बनना चाहेगी, जो कि अपने वॉम्ब को हमेशा मतलब ऐसे खाली रखना चाहेगी, disdains the tillage of thy husbandry, और जो है आ, हाँ वो जो है इस मतलब आने वाली पीढ़ी को हस्बेंड्री, आने वाली पीढ़ी को कौन रोकेगा, मतलब, मतलब ऐसी कोई भी औरत नहीं होगी जो कि तुम्हारी वाइफ बनने से तुमको मना कर सके, ठीक, तुम्हारे बच्चे की माँ बनने से वो अपने आप को मना कर सके, तो ऐसी कोई भी मतलब औरत नहीं है। नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट लाइन की स्टेंजा सी डी, अरे राइमिंग स्कीम सी डी है और ये क्या, और who is he so fond will be the tomb of his self love to stop posterity. आगे कह रहे हैं विलियम शेक्सपियर, और who is so fond will be the tomb, अथवा वो इंसान कौन इतना ज़्यादा खुद में शौकीन होगा, कौन इतना ज़्यादा सेल्फ लव करता होगा कि वो ज़िंदगी भर शादी ही नहीं करेगा। ऑफ his self love, वो खुद से ही प्यार करता हो, टू स्टॉप पोस्टेरिटी, और इतना ज़्यादा करता हो कि पोस्टेरिटी को ही रोक दे। इसका मतलब ये है and there is no man stupid, कोई भी इतना बेवकूफ़ इतना गधा नहीं होगा, इनफ टू डाई कि वो मर जाए, बिफोर हैविंग अ चाइल्ड, बिना बच्चा पैदा किए हुए मर जाए, कोई भी इतना स्टूपिड इतना गधा नहीं होगा। अर्थात कोई भी ऐसा इंसान नहीं चाहेगा जो कि बिना शादी किए हुए, बिना मतलब एक जनरेशन जनरेट किए हुए मर जाए, खुद से इतना प्यार करता हो कि वो पोस्टेरिटी को ही रोक दे, मतलब ये जो जनरेशन है इसको रोक दे, ऐसा कोई नहीं। अब यहाँ पोस्टेरिटी का मतलब होता है all future generations of the people, भावी पीढ़ी। पोस्टेरिटी वही मतलब लोगों की फ्यूचर जनरेशन को, लोगों की जनरेशन्स को रोक दे, ऐसा कौन सा होगा जो इतना ज़्यादा खुद से सेल्फ लव करता होगा। एक तरह से यहाँ रेओट्रे रियोटेरिकल क्वेश्चन कर रहा है। रियोटेरिकल क्वेश्चन का मतलब जैसे एक तरह से आश्चर्य वाला जो क्वेश्चन रहता है ना, जैसे एक who knows Mahatma Gandhi, who don't sorry who doesn't know Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi को कौन नहीं जानता, इसका मतलब ये सेंस निकल रहा है हर कोई जानता है। तो वही यहाँ कह रहा है कौन इतना अपने आप में गधा होगा, कौन इतना एक नंबर का स्टूपिड होगा जो अपने आप से इतना ज़्यादा सेल्फ लग, सेल्फ करता हो कि आने वाली पोस्टेरिटी को रोक दे, अर्थात कोई ऐसा नहीं करना चाहेगा।
देखिए, और यहाँ जैसे एग्जाम्पल पोस्टेरिटी पर एग्जाम्पल है, for the sake of posterity countries of the world must put aside their differences. चलिए नेक्स्ट लाइन है आपका, टेक्स्ट लाइन है, thou art thy mother's glass and she in thee calls back the lovely April of her prime. देखिए यहाँ पर है, इसका सेंस वैसे निकलता है, when your mother looks at you it's like looking in a mirror, she is able to see herself young again. इसका मतलब है thou art thy mother's glass and she in thee, तुम जो हैं अपनी माँ के एक तरह से प्रतिमूर्ति हो। जब तुम्हारी माँ तुमको, तुमको मतलब तुम्हारे यूथ को देखती होगी तब वो अपने अप्रैल ऑफ हर प्राइम को याद करती होगी, मतलब अपने यूथ के दिनों को याद करती होगी। तुम्हारी छवि को देखकर, तुम्हारे यूथ एज को देखकर उसको अपने समय के यूथ एज को, मतलब वो यूथ एज में कितनी सुंदर थी, कितनी ब्यूटीफुल थी, वो सब याद करती, याद करेगी, करती है या करती होगी। या आने वाली जनरेशन तुम्हें देखकर जो है, जब आने वाली जनरेशन को तुम देखोगे तो आप खुद याद करोगे कि मैं अपने यूथ काल में कितना सुंदर था, कितना अट्रैक्टिव, कितना हैंडसम था, है ना। इतना समझ में आया। फिर यहाँ नेक्स्ट देखिए क्या है, so thou windows of thine age shalt see despite of wrinkles this thy golden time. देखिए इसका मतलब क्या निकलता है, इसका राइमिंग स्कीम है E F. In the same way when you were old you will regain your youth when you look at your own child. देखिए so thou windows of thine age shalt see, और ऐसा है नहीं कि तुम कभी बुढ़े नहीं होगे, मतलब तुम्हारी एज क्या होगी, दिन प्रतिदिन डे बाय डे क्या हो जा रही है, डिक्रीज हो जा रही है, तुम एक ओल्ड एज की तरफ जा रहे हो। और जब तुम पूरा ओल्ड एज हो जाओगे तो उस समय तुम्हारे जो ये जो रिंकल्स हैं, ये जो आँखों में मतलब ये स्किन्स में झुर्रियाँ, रिंकल्स मीन्स होता है झुर्रियाँ, झुर्रियाँ आने लगेंगी। और जब झुर्रियाँ आने लगेंगी उस समय जब तुम्हारा जनरेशन रहेगा तो तुम अपने जनरेशन को देखकर अपने जो है यूथ को रिगेन कर लोगे। क्लियर है, अपने गोल्डन टाइम को फिर से रिगेन कर लोगे। अर्थात किसी का जो बेबी होता है कहीं ना कहीं उसके माँ पिता का ही मतलब लक्षण आए रहते हैं। तो जैसे लोग उसको, उस लड़के को देखते हैं तो कहते हैं अच्छा ये उन मतलब फलाने का लड़का है, धमाके का लड़का है, इस तरह से वही यहाँ बताया गया है। नेक्स्ट देखिए, but if thou live remembered not to be, G जी इसका है वो rhyming scheme G G. But if thou live remembered not to be, thy single and thine image dies with thee. ये करें, इसका मतलब ये हुआ but if you die before having no child no one will remember your beauty. ये करें, अगर तुम बिना शादी किए, बिना बच्चा किए हुए मर गए, तो तुम्हारी ब्यूटी को याद करने वाला कोई भी नहीं रहेगा। ये करें but if thou live remembered not to be, लेकिन अगर तुम मेरी बात का ध्यान नहीं दिए और बिना शादी किए हुए, बिना बच्चे किए हुए दाई सिंगल, मतलब सिंगल ही मर गए, है ना, अकेले मर गए, मतलब बिना बच्चे किए हुए, बिना शादी किया किए हुए मर गए, दाइन इमेज, तो तुम्हारी इमेज भी डाइज मर जाएगी विद दी, तुम्हारे साथ, तो तुम्हारी इमेज भी तुम्हारे साथ मर जाएगी। That means no one will remember your beauty, इसका मतलब ये कोई भी तुम्हारे ब्यूटी को याद करने वाला नहीं रहेगा। Means no one will not present to run your dynasty, कोई भी तुम्हारे वंश को चलाने के लिए नहीं रहेगा। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए सोनेट नंबर थ्री, एक तरह से यहाँ क्रिटिकल एप्रिसिएशन टाइप मैंने लिखा है, तो इसमें अच्छा सॉरी सॉरी ये सोनेट नंबर थ्री का टेक्स्ट है, एक बार टेक्स्ट पढ़ लीजिए क्योंकि Explanation आता है तो बस एक मिनट लगेगा, मैं ऐसे बोल दे रहा हूँ। Look in thy glass and tell the face thou viewest. पहला नंबर ये है कि कोई भी सोनेट है, सोनेट का फर्स्ट लाइन है, फर्स्ट लाइन ही टाइटल का काम करता है। तो अगर सोनेट नंबर थ्री का टाइटल क्या है तो look in thy glass and tell the face thou viewest. तो देखिए यहाँ पहली जो फोर लाइन है इसकी राइमिंग स्कीम है A B A B A B, और फोर लाइन के ग्रुप को कहते हैं क्वाट्रेन कहते हैं। तो इसमें शेक्सपियरियन सोनेट में थ्री क्वाट्रेन होता है और वन कपलेट होता है। चलिए टेक्स्ट देखते हैं। Look in thy glass and tell the face thou viewest, now is the time that face should form another, whose fresh repair if now thou not renewest, thou dost beguile the world and bless some mother. तो ये फर्स्ट क्वाट्रेन है, इसकी राइमिंग स्कीम है A B A B. Clear. Second जो है क्वाट्रेन है वो क्या है, for where is she so fair whose unared womb disdains the tillage of thy husbandry, और who is he so fond will be the tomb of his self love to stop posterity. इसकी जो राइमिंग स्कीम है सी डी सी डी ये है। नेक्स्ट थर्ड क्वाट्रेन है thou art thou art thy mother's glass and she in thee calls back the lovely April of her prime, so thou through windows of thine age shall see despite of wrinkles this thou golden time. और next couplet, group of two lines को कहते हैं couplet. But if thou live remembered not to be thy single and thine image dies with thee. चलिए अब नेक्स्ट यहाँ देखते हैं सोनेट नंबर थ्री, ये है आपका एनालिसिस टाइप, मैंने यहाँ पर कुछ पॉइंट लिखा है।
इससे रिलेटेड तो देखिएगा sonnet number three, that means look in thy glass and tell the face thou viewest is one of the Fair Lord sonnets. यानी कि सॉनेट नंबर थ्री ये fair, fair Lord sonnets sequence में आता है और जहाँ पर जो हैं जो चूँकि फेयर, फेयर लॉर्ड सीक्वेंस में एक से लेकर 126 सॉनेट हैं तो उनमें से ये एक है, which are either addressed directly to और written about the effect of a young and stringly beautiful man. देखिए जो कि या तो जो है डायरेक्टली एड्रेस किया गया है यंग मैन को या जो है उस यंग मैन के बारे में लिखा गया है, है ना। और इस यंग मैन को ऐसा सपोज किया जाता है कि मिस्टर डब्ल्यू एच थे, हेनरी रियोथस्ले, है ना, थर्ड अर्ल ऑफ साउथहैम्पटन के थे। It is also one of the procreation sonnet. ये जो है एक प्रोक्रिएशन सॉनेट है। अब देखिए प्रोक्रिएशन यहाँ टर्म समझिए, विलियम शेक्सपियर का जो सॉनेट एक से लेकर 18 तक का सॉनेट प्रोक्रिएशन सॉनेट कहलाता है। प्रोक्रिएशन सॉनेट में ये बच्चों के बारे में बात की है, शादी ब्याह के बारे में बात की है कि शादी करो, बच्चा पैदा करो, इंपॉर्टेंस बताएँ, इन सब के बारे में। Which focus on the fair lord's responsibility. देखिए ये प्रोक्रिएशन सॉनेट में से एक है और ये जो सॉनेट नंबर थ्री है किस बात पर फोकस करता है, ऑन फेयर लॉर्ड्स रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये फेयर लॉर्ड के जिम्मेदारी को फोकस करता है, टू हैव अ चाइल्ड, कि बच्चा पैदा करो, है ना, बच्चे, अ, तुम, अ, बच्चे होना ज़रूरी है, so that his beauty might be passed. ऐसा करने से क्या होगा, तुम्हारी ब्यूटी तुम्हारे बच्चों के थ्रू, है ना, for future generations to appreciate, तुम्हारी ब्यूटी तुम्हारे बच्चों के थ्रू अप्रिसिएट की जाएगी, फ्यूचर जनरेशन्स के लिए एक अप्रिसिएशन हो जाएगी, अमर एक तरह से हो जाएगी। Allusion to the story of Narcissus is apparent in sonnet number three. अब देखिए ये नार्सिसस की जो स्टोरी है ये कौन से सॉनेट में अपीयर होती है, तो सॉनेट नंबर थ्री में अपीयर होती है, वो भी किस टेंडेंसी से, लुक इन दाई ग्लास की टेंडेंसी से। Though he admires the fair lord's beauty, the speaker views the young man as selfish too. यद्यपि यहाँ पर पोएट, अ, फेयर लॉर्ड की ब्यूटी को एडमायर तो करता है, लेकिन कहीं ना कहीं उसे सेल्फिश भी बताता है। This is because the fair lord seems to show no interest in bearing children. ऐसा वो इसलिए करता है क्योंकि फेयर लॉर्ड जो है, अ, बच्चे को पैदा करने में या शादी ब्याह करने में कोई इंटरेस्ट नहीं रखता हुआ नजर आता है, मतलब उसे कोई इंटरेस्ट नहीं रहता है। दस डोस्ट बिगाइल द वर्ल्ड, इस तरह से वो एक तरह से वर्ल्ड को धोखा भी दे रहा है।
है ना। डोस्ट बिगाइल द वर्ल्ड का मतलब वर्ल्ड को धोखा मत दो। तो इस तरह से जब इंटरेस्ट नहीं तो एक तरह से वो संसार को धोखा देने का प्रयास कर रहा है। The speaker pleads with the fair lord using his knowledge of the young man's vanity to try to convince him. और इस तरह से यहाँ स्पीकर जो उसे कन्विंस करने के लिए मतलब प्रयास करता है। Though he can not stop his own eventual death, यद्यपि वो उसकी इवेंचुअल डेथ को तो रोक नहीं सकता है। यहाँ पोएट कह रहा है यद्यपि मैं फेयर लॉर्ड की, चूंकि human is a mortal, man is a mortal, man तो मोर्टल है, तो अब उसकी अल्टीमेटली तो डेथ होनी ही है, तो वही इवेंचुअली उसकी डेथ को तो रोक नहीं सकता है श्योरली, लेकिन निश्चित ही ही sure he cares about preserving the image, लेकिन निश्चित ही वो उसकी इमेज को प्रिजर्विंग करने के ख्याल रखता है, क्योंकि उसकी जो इमेज है, उसकी जो हैंडसमनेस है, वो उसके बच्चों के थ्रू जीवित रहेगी। He loves staring at in the mirror, और वो इस तरह से कहता है कि तुम जो है स्टार्टिंग है, तुम जो है मिरर में देखो और देखो ये सुंदर चेहरा तुम्हारे मरने के बाद कौन याद करेगा। जब कोई वंश ही नहीं रहेगा तो तुम्हें अपना कहने वाला कौन रहेगा। जैसे वंश रहने से आदमी कहता है ये मेरे परदादा थे, दादा थे, मेरे बाप हैं ये, मतलब ऐसे चलता है ना। The speaker warns, और स्पीकर एक तरह से यहाँ वार्न चेतावनी भी देता है, thy single and thine image die with dies with the, इस सेंटेंस के थ्रू। अगर तुम अकेले ही रहे, अकेले ही मर गए, बिना शादी ब्याह बच्चा पैदा किए ही मर गए, तो तुम्हारी इमेज को, तुम्हारी इमेज भी तुम्हारे मरने के साथ में समाप्त हो जाएगी, कोई याद करने वाला नहीं रहेगा। फिर यहाँ दिया गया इन this sonnet, यानी कि सोनेट नंबर थ्री में the speaker is trying to convince fair lord that is the time will pass and his beauty will fade. देखिए अब यहाँ शॉर्ट में कंक्लूजन टाइप आप ये सेंटेंस लिख सकते हैं। इस सोनेट में स्पीकर फेयर लॉर्ड को यही कन्विंस करने का प्रयास कर रहा है कि भैया समय बीत जाएगा और तुम्हारी ब्यूटी जो है सब मुरझा जाएगी, चेहरे पर रिंकल्स आ जाएंगी, ऐसे हमेशा जवान सुंदर नहीं रहोगे, बूढ़े होगे, तब समझ में आएगा कि लड़का होना कितना ज़रूरी था। मतलब ये सब समझा रहा है। He will not always feel such pride, वो हमेशा मतलब प्राइड, इस तरह का प्राइड नहीं फील करेगा। मतलब हमेशा, हमेशा का मतलब जैसे अभी जब आदमी जवान रहता तो सुंदर रहता तो घमंडी है, लेकिन हमेशा वो ऐसा ये प्राइड नहीं फील कर पाएगा। He looks in the glass, जैसा कि वो अभी वो ग्लास में देखता तो प्राइड फील करता, कुछ सालों बाद देखेगा तो क्या होगा, धीरे धीरे उसकी ब्यूटीनेस कम होती जाएगी। This unavoidable truth is hinted, और ये मतलब ऐसा ट्रूथ है जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता है, ये तो आना फिक्स ही है। समझ में आया इतना?
हाँ।
आ रहा है समझ में?
हाँ हाँ।
चलो अब यहाँ पर देखिए सॉनेट नंबर थ्री, एक बार इसको मैंने वैसे बता दिया है लेकिन एक बार रिपीट में कर दे रहे हैं ताकि अच्छे से कवर हो जाए। Look in thy glass and tell the face thou viewest, now is the time that face should form another. इसका मतलब ये हुआ look in your mirror and tell yourself that it's time you should have a child. अपने आप को शीशे में देखो और अपने आप से बताओ कि अब तुम्हें जो है, अ, एक, अ, तुम्हारे पास एक बच्चे होने की ज़रूरत है, अर्थात तुम शादी करो। Whose fresh repair if now thou art renewest thou dost beguile the world and child's would be mother. मतलब if you, इसका मतलब ये हुआ if you don't have a child that looks like you, अगर तुम्हारे पास ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जो तुम्हारे जैसा दिखे, you are being unfair to the world, तो तुम संसार के साथ गलत कर रहे हो, पाप कर रहे हो, and child should be mother, और उस बच्चे की माँ के भी साथ गलत कर रहे हो, अनफेयर कर रहे हो। From where she so fair whose unerred womb disdains the tillage of thy husbandry. It means for there is no woman, ऐसी कोई भी औरत नहीं होगी, ऐसी कोई भी औरत नहीं है, who would not want to have your child, जो तुम्हारे बच्चे की माँ नहीं बननी चाहे, बनना चाहेगी। मतलब ऐसे है तुम हाँ तो करो, लड़की तुम हज़ार दिला देंगे, जैसे होते हैं ना कुछ लोग अगुआ, खासकर रिश्तेदार टाइप में। <laughs> और who is so found will be the tomb और his self love to stop posterity. अच्छा, इसका मतलब ये हुआ and there is no stupid, और कोई भी इतना स्टूपिड, इतना गधा नहीं होगा, इनफ टू डाई, क्यों मर जाए बिफोर हैविंग अ चाइल्ड, बिना शादी ब्याह बिना बच्चा पैदा किए ही मर जाए, इतना कोई बेकार भी नहीं होगा। अर्थात कौन होगा ऐसा, कौन चाहेगा। Thou art thy mother's glass and she in thee calls back the lovely spirit of her prime. और इसका मतलब when your mother looks at you, जब तुम्हारी मम्मी तुम्हारे तुमको देखती होगी, it's like looking in a mirror, तो तुम एक तरह से अपनी माँ के लिए एक शीशे के समान दिखते हो। She is able to see herself your again, और वो खुद को तुम्हारे अंदर जो है अपने, अ, अप्रैल ऑफ प्राइम दिनों को याद करती होगी, अपने यूथ दिनों को याद करती होगी। So thou through windows of thine age shalt see despite of wrinkles this thy golden time. It means ये हुआ in the same way when you are old, इसी तरह जब तुम ओल्ड हो जाओगे you will regain your, uh, youth, तो तुम अपने यूथ दिनों को, अ, देखोगे। When you look at your own child, जब तुम खुद के बच्चों को देखोगे तब तुम्हें अपने, अ, जवानी के दिनों को याद आएगा कि हम ऐसे थे। But if thou live remembered not to be thy single and thine image dies with thee. It means if you die before having a child no one will be remember your beauty. अगर तुम बिना बच्चा पैदा किए हुए मर जाओगे तो तुम्हारी ब्यूटी को कौन याद करेगा, कोई नहीं याद करेगा। क्लियर? अब यहाँ पर समरी है इसका।
अब देखिए यहाँ समरी इसकी, the poet says to his friend, यहाँ पर पोएट अपने मित्र से कहता है that he has attained the height of physical beauty in his sexual maturity, कि वो अपने सेक्सुअल मैच्योरिटी में वो फिजिकल ब्यूटी की हाइट को, फिजिकल, फिजिकल ब्यूटी के टॉपनेस को उसने प्राप्त कर लिया है, अपने मित्र से कहता है। He must marry, इसलिए अब उसे शादी जरूर कर लेना चाहिए, and have a son for the sake of his beauty living in his son, और एक बच्चा पैदा करना चाहिए ताकि उसकी ब्यूटी उसके बच्चे में ट्रांसफॉर्म हो जाए। टू प्लीज द वर्ल्ड, और जो, अ, अ, to please the world and a woman, जिससे वो जो है वर्ल्ड को खुशी दे सके, एंड अ वुमेन, और उस औरत को खुशी दे सके, the mother of his child, जो, जो कि उसके माँ की, अ, जो कि उसके बच्चे की माँ होगी, उस औरत को भी वो मतलब एक तरह से ब्लेसफुल कर सके। Sonnet is another plea for the young man to produce an heir. Sonnet यहाँ पर उस यंग मैन के लिए एक तरह से ये प्ली किया गया है सोनेट में कि यंग मैन अगर कोई बच्चा प्रोड्यूस करेगा तभी तो उसके हेयर, हेयर मीन्स उसका उत्तराधिकारी हो सकेगा, अर्थात उसके वंश को चला सकेगा, और कोई बच्चा ही नहीं रहेगा तो उसके वंश को कौन चलाएगा। The principal image is that of the, uh, mirror, और ये प्रिंसिपल इमेज मतलब ये उस मिरर जैसा है, है ना, ये उस मिरर जैसा रहेगा जो कि, अ, this shows the young man his face, जिसमें वो, अ, मतलब, अ, जिसमें वो, अ, मतलब यंग मैन अपने फेस को देख सकेगा, है ना। Reminds him of mortality, reminds him of his resemblance to his mother, और जब उसकी माँ उसे देखती है तो उसको, उसकी माँ को अपने यूथ दिनों को याद आता है, याद करती। And of the possibility of his renewing his beauty with an heir, और जो है एक मतलब हेयर के साथ वो अपनी ब्यूटी को फिर से रिन्यू करेगा। रिन्यू का मतलब एक तरह से उसके बेबी के फॉर्म में वो अपनी ब्यूटी को फिर से नया रूप देगा। और for if he does not marry, लेकिन यदि, यहाँ फॉर का मतलब लेकिन है, लेकिन यदि वो शादी नहीं करता है, एंड डज सिंगल, और सिंगल ही रहता, अकेला ही रहता, अकेले ही मर जाता है, his image also dies forever, तो उसकी सुंदरता, उसकी सुंदरता हमेशा हमेशा के लिए मर जाएगी। The beauties pattern in him, उसके अंदर जो इस तरह से ब्यूटी की पैटर्न है, इस तरह सुंदरता की जो मूर्ति है, ये हमेशा हमेशा के लिए मर जाएगी।
चलिए अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट Explanations इसके देखते हैं। तो जैसे यहाँ पहला स्टेंजा है, फर्स्ट क्वाट्रेन है, look in thy glass and tell the face thou viewest, now is the time that face should form another whose fresh repair if now thou not renewest, thou dost beguile the world unbless some mother. देखिए इसका रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, यानी कि यहाँ रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट को एक में ही लिखा गया है, लेकिन क्या करना है, रेफरेंस अलग कॉन्टेक्स्ट अलग अलग लिखना है। तो इसका रेफरेंस कहाँ से कहाँ तक है, तो रेफरेंस है these lines have been taken, या आप कर सकते हैं above lines have been taken, या आप बोल सकते हैं these opening lines have been taken, है ना, कुछ भी। तो these lines have been taken from Shakespeare's popular sonnet that's name look in thy glass and tell the face thou viewest, that is the sonnet number 3 in the sequence. मतलब ये चीज़ आपको क्या करना है, रेफरेंस में लिखना है इन द सीक्वेंस तक, क्लियर। और उसके बाद में यहाँ पर एक लाइन छोड़कर ये चीज़ ऐड कर देना है, it is addressed to mister W H, ये रेफरेंस में ऐड कर दीजिए, ज़्यादा बेस्ट रहेगा। It is addressed to mister W H who is supposed to be Henry Wriothesley the third Earl of Southampton, ये पूरा रहेगा रेफरेंस, क्लियर। फिर इसके बाद में कॉन्टेक्स्ट में क्या लिखेंगे, अब कॉन्टेक्स्ट में यहाँ शुरू कर दीजिए। The sonnet number 3, in the sonnet number 3 the poet glorifies the beauty of his dear friend. Sonnet number 3 में पोएट अपने डियर फ्रेंड की ब्यूटी को ग्लोरीफाई करते हैं। इट इज एड्रेस्ड टू, ये तो उसी में ऐड कर देना। फिर आगे आ जाओ, in this sonnet the poet asks his dear friend, इस सोनेट में पोएट अपने फ्रेंड से कहते हैं टू गेट मैरीड, शादी करने के लिए, एंड टू बिगेट अ सन, और एक बच्चा पैदा करने के लिए, इनको ज़्यादा फिक्र है। आगे देखिए, thus he would be able to become immortal in the world even after death. इस तरह से वो डेथ के बाद में भी संसार में इमोर्टल रहेंगे। फिर Explanation अब आ जाइए। Explanation में देखिए, in these lines the poet asks his dear friend to look at his mirror and think about his reflection. इस लाइन में पोएट कहते हैं कि तुम अपने आप को शीशे में देखो और जो तुमको दिखता है उस अपने रिफ्लेक्शन के बारे में सोचो विचारो। His face is very attractive, तुम्हारा फेस बहुत ज़्यादा सुंदर है, अट्रैक्टिव है। But it would not remain so for long, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं रहेगा। इट इज़ द टाइम, अब समय आ गया है, when he ought to realise कि रियलाइज द फैक्ट, तुम्हें इस फैक्ट का, इस बात का रियलाइज करना चाहिए, एहसास करना चाहिए, that now he should get married, कि अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए, एंड बिगेट अ सन, और एक बच्चा पैदा करना चाहिए, whose face would reflect his youthful image, जो कि तुम्हारे यूथफुल इमेज को रिफ्लेक्ट करेगा, in his son's youthful state, और तुम अपने सन के यूथफुल स्टेट को, स्टेट में ही would be able to recognise in future. आप फ्यूचर में जब अपने बेटे के यूथफुल स्टेट को देखोगे, he was in past the means in his prime of life, तो अपने प्राइम ऑफ लाइफ को आप याद करोगे, यानी कि आप पास्ट में कितने ब्यूटीफुल थे, कितने हैंडसम थे, उस हैंडसमनेस को याद करोगे। The poet warns him, poet उसे वार्न करता है not to be deceitful towards the world, कि संसार को धोखा ना दो। रिकॉग्नाइज his social duty, जो समाज का नियम कायदा इसको पहचानो, शादी ब्याह करो। He has no right to deprive a girl of the right of becoming a mother, और तुमको कोई अधिकार नहीं है कि तुम किसी औरत को माँ बनने के अधिकार से, किसी लड़की को माँ बनने के अधिकार से जो है वंचित कर सको, ये तुम्हें कोई अधिकार नहीं। जो समाज का रूल कायदा है उसको फॉलो करो, शादी ब्याह करो, आगे मरो। देयरफॉर, इसलिए एज अ मैन, एक मैन के रूप में, it is his pious duty, ये उसकी प्योस पवित्र ड्यूटी हो जाती है टू बी मैरिड, शादी करने की। For marriage is a social institution, जैसा कि ये जो मैरिज है एक सामाजिक परंपरा है, सामाजिक नियम कायदा है। चलिए अब यहाँ क्रिटिकल कमेंट में क्या लिखेंगे, क्रिटिकल कमेंट देखिए। Almost in all early sonnets Shakespeare expresses anxiety that the young handsome lord is not willing to marry. लगभग शुरुआत के शेक्सपियर के जितने भी सोनेट थे उन सारे सोनेट में शेक्सपियर ने यंग हैंडसम लॉर्ड को, उस फेयर यूथ को, यूथ के बारे में यही व्याकुलता है, एनएक्जाइटी है, is not willing to marry, कि वो जो है शादी करने के इच्छुक ही नहीं है ये fair youth. In that condition, और ऐसे कंडीशन में his beauty and talent would be destroyed with him, और ऐसे कंडीशन में अगर वो शादी नहीं करेगा तो उसकी ब्यूटी और उसकी टैलेंट जो भी है खूबसूरती वो सब उसके साथ में डिस्ट्रॉय हो जाएगी। If he marriage and begets a son his beauty and talent would survive in them, अगर वो शादी करता है तो उसकी ब्यूटी, शादी करता है बच्चे पैदा करता है तो उसकी ब्यूटी और उसकी टैलेंट उसके साथ में सर्वाइव रहेगी। In sonnet number one, Shakespeare points out the great importance of children to his dear friend. अब देखिए यहाँ सोनेट नंबर वन से यही शुरू किए हैं महाराज, को कोई काम धाम नहीं था शेक्सपियर साहब को।
सॉनेट नंबर वन में शेक्सपियर पॉइंट्स आउट, शेक्सपियर ने ये पॉइंट आउट किया, इस बात को उजागर किया है the great importance of children to his dear friend, मतलब अपने डियर फ्रेंड को बच्चों के ग्रेट इम्पोर्टेंस को बताया है कि बच्चे कितने ज़्यादा इम्पोर्टेंस होते हैं। और उसके बाद क्या हुआ, in sonnet number two he reminds his dear friend that it is good to marry and have children. और सॉनेट नंबर टू में विलियम शेक्सपियर ने अपने फ्रेंड को ये फिर से याद दिलाते हैं कि देखो शादी करना बहुत अच्छी बात है और बच्चे करना, बच्चे पैदा करना ये भी अच्छी बात है। अब देखो सॉनेट नंबर थ्री में सीधा धमकी दे रहे हैं कि महाराज कर लो नहीं तो अब समझ लो अब पंगा हो जाएगा। In the sonnet number three the poet warns his dear friend. Sonnet number three में पोएट अपने डियर फ्रेंड को सचेत करते हैं that an unmarried man leaves no identity behind him, कि एक अनमैरिड मैन के पीछे कोई रोने वाला नहीं रहता है, मतलब उसके पीछे उसकी कोई पहचान नहीं रहेगा, तुम मर जाओगे तो कोई तुमको मतलब दफनाने के लिए भी नहीं रहेगा, अपना बेटा अपना होता है, मतलब सीधा सचेत कर रहे हैं। That his friend's name would be forgotten, और इस, इस प्रकार से उसके फ्रेंड का नाम मतलब उस फेयर लॉर्ड का नाम भुला दिया जाएगा। And image would die with him, और उसी के मरने के साथ में उसकी इमेज भी मर जाएगी। If he remained unmarried, अगर वो ज़िंदगी भर अनमैरिड रहा तो। इसी पर इन्होंने कपलेट का भी यूज किया है। But if thou live remembered not to be thy single and thine image dies with thee. Thus Shakespeare's Look in Thy Glass is a representative sonnet. इस तरह से ये जो शेक्सपियर का ये सॉनेट नंबर थ्री है एक तरह से रिप्रेजेंटेटिव सॉनेट है, रिप्रेजेंटेटिव सॉनेट का एग्जाम्पल है। अब देखिए दूसरा स्टेंजा है, for where is she so fair whose unared womb disdains the tillage of thy husbandry, और who is he so fond will be the tomb of his self love to stop posterity. Reference context सब में सेम रहता है, कॉन्टेक्स्ट थोड़ा सा अप डाउन होता है। Explanation देखिए इसका। In these lines the poet warns his friend not to be deceitful towards the world. इस लाइन में पोएट अपने फ्रेंड को सचेत करता है कि संसार को धोखा मत दो। And recognise his social duty, और अपने सोशल अधिकार को पह-, सोशल अधिकार को पहचानो। He has no right to deprive a girl of the right of becoming a mother, और उसे जो है मतलब, अ, एक लड़की को माँ बनने के अधिकार से वंचित रखने का कोई अधिकार नहीं है। देयरफॉर एज अ मैन, इसलिए एक मैन के रूप में it is his pious duty, उसकी ये एक परम कर्तव्य हो जाता है टू बी मैरिड, कि शादी करे। For marriage is a social institution, जैसा कि ये मैरिज एक सोशल सामाजिक परंपरा है। The poet ask his dear friend to decide to marry a girl without delay, और पोएट जो अपने फ्रेंड से कहता है तुम बिना देरी के हुए किसी लड़की से शादी करने का डिसाइड कर लो, फैसला कर लो। He is confident, उसे पूरा विश्वास है, that no girl may refuse to marry a handsome youth like him, कि कोई भी लड़की तुम्हें शादी करने से, तुम्हारे साथ शादी करने से मना नहीं करेगी। ही थिंक्स, वो सोचता है, a girl would rather feel herself fortunate in becoming his wife, और वो कहता है इसके बावजूद जिससे तुम शादी करोगी वो तो अपने आप को सौभाग्यशाली समझेगी। And giving birth to his children, और तुम्हारे बच्चे को जन्म देगी। इन his opinion, उसके विचार में, the problem is created by his friend himself, मतलब शेक्सपियर के विचार में प्रॉब्लम तो इसका फ्रेंड ही क्रिएट कर रहा है। He sick of self love, की उसे सेल्फ लव की बीमारी है, ये खुद से प्यार करता है, है ना। लाइक नार्सिसस, नार्सिसस की तरह। And seems to be reject all sincere effort offers of love made by beautiful girls, और जो भी ब्यूटीफुल गर्ल्स उनको एक तरह से प्रपोज करते हैं उन सबको वो ये खुद ही मतलब रिजेक्ट कर देता है, रिफ्यूज कर देता है। The poet fears his friend may suffer endlessly, अब पोएट को ये डर है कि उसका फ्रेंड बहुत ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम झेलेगा नार्सिसस की तरह। On account of excessive self love, बहुत ज़्यादा सेल्फ लव करने से नार्सिसस की जैसे उसे प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती है। अब इसका क्रिटिकल कमेंट क्या है? Here is a reference to Narcissus, यहाँ पर एक नार्सिसस का रेफरेंस दिया गया है। Who was in Greek mythology, जो कि एक ग्रीक माइथोलॉजी में एक हैंडसम यूथ था। Son of the river god Cephissus, और ये रिवर गॉड सेफिसस का बेटा था। Because of his great beauty में women fell in love with Narcissus, क्योंकि नार्सिसस बहुत ज़्यादा हैंडसम था और इस हैंडसमनेस की वजह से कई सारी लड़कियों ने उसे uh, मतलब लव प्रपोजल किया था। But he repulsed their advances, लेकिन उसने उन सबको रिपल्स कर दिया था, मना कर दिया था। अब नेक्स्ट तीसरा जो है स्टेंजा है ये क्या है? Thou art thy mother's glass and she in thee calls back the lovely April of her prime, so thou through windows of thine age shalt see despite of wrinkles this thy golden time. देखिए रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट सब में सेम रहेगा, इसका Explanation कैसे होगा? In these lines the poet is confident, इस लाइन में पोएट पूरा मतलब उसे पोएट को पूरा विश्वास है that no one that no girl may refuse to marry a handsome youth like his friend, कि कोई भी लड़की उसके इस हैंडसम फ्रेंड से शादी करने के लिए मना नहीं करेगी। ही थिंक्स, वो सोचता है, the girl would rather feel herself fortunate in becoming his wife, कि इसके बावजूद वो लड़की तो अपने आप को सौभाग्यशाली समझेगी, बहुत ज़्यादा फॉर्चुनेट समझेगी कि वो इस हैंडसम बॉय की वाइफ बनी। And giving birth to his children, और उनके बर्थ, उनके बेबी को बर्थ करेगी, है ना। The poet reminds his friend, poet अपने फ्रेंड को याद दिलाता है that his face reflects his mother's image, कि तुम्हारा चेहरा जो तुम्हारी माँ से मिलता जुलता है, अर्थात तुम्हारी माँ जब तुमको देखती होगी तो अपने यूथ के दिनों को याद करती होगी। On seeing his youthful face she may remember how beautiful she was in her golden days of youthful grace. वही चीज़ है, जब वो तुमको देखती होगी तो वो अब यही सोचती होगी मैं यूथफुल डेज में कितनी ज़्यादा सुंदर थी। His friend too would be old, और कहता है उसका फ्रेंड अब ओल्ड भी हो जाएगा, धीरे धीरे ओल्ड हो जाएगा। And then his face would be wrinkled, और तब उसके फेस पर झुर्रियाँ आ जाएंगी। But seeing his son's young attractive face, लेकिन अगर तुम शादी किए रहोगे तो अपने uh, uh, बेटे के सुंदर यूथ फेस को देखकर he would forget his miserable wrinkled, तुम अपने चेहरे की जो झुर्रियों को, झुर्रियों के बारे में भूल जाओगे, है ना। His golden youthful days would be reflected in his son's face, और इस तरह से तुम्हारी ब्यूटी तुम्हारे बच्चे में ट्रांसफॉर्म हो जाएगी और हमेशा इमोर्टल रहेगी। यहाँ देखिए क्रिटिकल कमेंट क्या है, Shakespeare puts stress on this point in his famous comedy A Midsummer Night's Dream when Theseus tells Hermia. देखिए यहाँ पर कुछ ऐसा शेक्सपियर ये जो पॉइंट लेता है, ये मिड समर नाइट्स ड्रीम से लेता है, जब वो थीसिस जो है हर हर्मिया से कहता है, क्या कहता है, thrice blessed they that master so their blood to undergo such maiden pilgrimage, but but earlier happy is the rose distilled than that which withering on the virgin throne thorn grows lives and dies in the single bless blessedness. According to him the true purpose of life is to marry. देखिए विलियम शेक्सपियर के अनुसार जीवन का जो सच्चा अगर कोई उद्देश्य है तो वो है शादी करना, और कुछ नहीं है इनके अनुसार। <laughs> एंड एक्सटेंड द फैमिली, और फैमिली को बढ़ाना, बच्चे पैदा करके, पहले शादी करना और बच्चे पैदा करके फैमिली परिवार बनाना, यही इनका जीवन का उद्देश्य है। इनके जीवन में वो कुछ बचा नहीं। चलो अब लास्ट का दो कपलेट देखते हैं। But if thou live remembered not to be thy single and thine image dies with thee. इसका Explanation क्या है, इन these concluding lines, इस कंक्लूडिंग लाइंस में एक तरह से कंक्लूजन वाली लाइन है। The poet asks his dear friend to marry without delay. Poet अपने फ्रेंड से कहता कि बिना देर किए हुए शादी करो।
And points out advantage as well as disadvantage of the married and unmarried life. और एक तरह से ये भी बताता है कि मैरिड लाइफ की क्या एडवांटेज क्या डिसएडवांटेज है और अनमैरिड लाइफ के क्या एडवांटेज और क्या डिसएड क्या डिसएडवांटेज है, इन सब के बारे में बताता है। According to the poet, poet के अनुसार if his friend wishes to be immortal even after death, अगर उसके फ्रेंड की ये इच्छा है कि मरने के बाद भी लोग उसे याद करें, तो भैया in that condition he ought to marry soon. तो ऐसे अगर इच्छा है तो तुम जल्दी से जल्दी शादी उसे कर लेना चाहिए। Otherwise if he remains unmarried his name would die with his death. Otherwise वो अगर ज़िंदगी भर अनमैरिड ही रहता है तो उसकी ब्यूटी उसके डेथ के साथ में मर जाएगी। मैन इज मोर्टल, क्योंकि इंसान मोर्टल है, बट ही गेट्स इमोरलिटी, लेकिन वो इमोरलिटी को पा सकता है, अमरता को पा सकता है। When he leaves behind him a few children, जब अपने पीछे एक बच्चे को, मतलब अपने बेबी में, अ, अपने बेबी में, अ, उसके बेबी में उसकी छवि रहती है, इस माध्यम से टू कंटिन्यू हिज लीनेज, इसके माध्यम से अपने वंश को चला सकता है। It is the greatest blessing of being married. और ये जो है मैरिड होने का सबसे बड़ा अगर ब्लेसिंग है तो वो है उनके बच्चे। अगर शादी हुए बच्चे नहीं हुए तो इनके लिए सबसे ज़्यादा ये कोई ब्लेसिंग नहीं है। इनके अनुसार शादी का सबसे अच्छा जो ग्रेटेस्ट ब्लेसिंग है वो है बेबीज।